जो दूसरा सबसे सम्मानित सम्मान है यही वजह है कि उनको पूरे स्टेट ऑनर के साथ उनको आखरी विदाय दी गई जब अपने घर से बहान निकल लेते मुंबई के कोलवा लाके से तब ही पूरे राज के सम्मान के साथ गौड अफानर के साथ उन्हें घर से निकाला गया पूरे राज के सम्मान के साथ यहां पर जब उनकी बॉड़ी और पार्तिव स्री राय ता यहां पर रखे गया जब अपार्तिव सरी यहां से निकल कर जब वर्ड ली के हिंदू सम्चान भूमी पर जा रहता है उससे में पूरे स्टेट ऑनर के साथ सब्सक्राइब रतन द देते हैं उनके बाद उन्हें उस वैन में रखा गया जिस पर आखरी यात्रा पे निकले हैं और कि समय आपको पता है कि नर्मान पॉइंट से जो डिस्टंस है वर्ड़ी सम्चान भूमी का वो तक्रीवा नौ से दस किलोमेटर का है कोस्टल डोट होते हुए यह लोग कि निकाली जा रही है कितनी सारी भीड वहां पर इस वक्त पॉंच चुकी है दूर दूर से लोग यहां पर आ रहे हैं उनकी अंतिम दर्शनों के लिए जो एंसी पीए में रहकर नहीं कर पाया जब उनका पार्टिव शरीर बाहर यहां पर अंतिम यात्रा के लिए ले जाय उनने देखी रतन डारी जी की जैसी उनकी सबको पता चला कि उनकी मित्यों हो चुकी है लेट नाइट की खबर आए थी रात के तक्रिवन साड़े गारे विजेगा असपस की मुबई के बिश का एंडी में उनका ध्यानत हो चुका है सुंबार को उनकी तब्यत अचानक बह के अपने हॉस्पिटल आना पड़ता है लेकिन दो दिन बाद यानि की बुद्धवार को शाम की खबरे आना शुरू हो गी थी कि रतन डाड़े जी की तब्यात वह बहुत खराब हो चुकी है और क्रिटिकल कंडिशन में और रात को तक्रिवन 11 की 20 में यह ऑफिशल डेक्ल अब बुद्धान जी निकले हैं तो मुंबई शेहर में जो डिस्टन्स है जो निर्मन पॉंट से होते हुए मरीं डाइव होते हुए पूरा वडली तक पहुचेगा तो हरे कोई जो लोग सड़तों पे मौशून जो रतन डाड़े जी की दर्शन नहीं कर पाएं तो एक हु कि जाते जाते से में रतन डाड़े जी की एक जलक जरूर पाले हैं शिमाने देशक और यहां पर हम देख भी सकते हैं अंतिम यात्रा की तस्वीरें रतन डाटा की जब वरली के शम्शान घाट उनकी पार्थिव शरीर को यहां पर ले जाय जा रहा है हजारों की संख्या में लोग एक अत्रित हुए हर कोई उनकी अंतिम दर्शन यहां पर करना चाहता था क्योंकि उनका पूरा जीवन और वो खुद भी मानवता की एक मिसाल यहां पर बन कर गए हैं और प्रेणना स्त्रोत रहे हैं वो तमाम उन उद्योग पतियों के लिए और खासतोर पर हर किसी के लिए चाहे युवा पीड़ी ही क्यों ना हो जो कभी चार पहिया वाहन की बारे में सोच भी नहीं सकता उस तक भी वो चार पहिया वाहन पहुचाएं इसलिए उस पद पर रहते हुए उन्होंने आम इंसान की बारे में भी हमेशा से सोचा जो कमाई का उनका पैसर प्रतिशत हिस्सा था वो जाता था सीधे सीधे टाटा ट्रस्ट को ताकि वहाँ से वो पैसा वो जन हित में लगा सकें और ऐसे में तस्वीरें आज की बेहद एहम और अंतिम विदाई जब उनको दी जा रही है अंतिम यात्रा प्रतिन टाटा की